जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Future Soldiers पे। चलिए दोस्तों, आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक प्राकृत संख्याओं के योग पर आधारित प्रश्न, जो अपने कंटिन्यू नंबर रहते हैं, क्रमागत संख्याएँ रहती हैं, उनका जोड़ करना सीखेंगे। इस टाइप का क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। पहला क्वेश्चन आपके सामने one plus two plus three ये कंटिन्यू है और साठ तक का हमें जोड़ बताना है कि अगर सिक्सटी तक के नंबर दे रखे हों तो सिक्सटी तक के नंबर का जोड़ हमें कैसे करना है। हम सबको पता है ये कौन से नंबर है, ये नेचुरल नंबर है। नेचुरल नंबर मीन्स प्राकृतिक संख्याएँ। जो नंबर कंटिन्यू है इनका हमें क्या करना है, जोड़ करना है और इनका बहुत ही ईजी तरीके से हम जोड़ करेंगे। ये सारे जितने भी क्वेश्चन करेंगे मैं आपको एक ही तरीके से समझाऊंगा, इनके लिए अलग अलग ट्रिक नहीं लगानी हमें, एक ही तरीके से सोल्व करेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, क्या करना है हमें, जो लास्ट नंबर है और फर्स्ट नंबर है, पहले नंबर को और आखिरी नंबर को जोड़ देना है। तो वन प्लस सिक्सटी कितना हो जाएगा, सिक्सटी वन हो जाएगा। और अपॉन में क्या करेंगे, टू। अब हमें इसके गुना में लिखना है ये टोटल नंबर। तो वन से स्टार्ट होके साठ तक अपने टोटल नंबर कितने हो गए, साठ। तो गुना में क्या कर देंगे, साठ कर देंगे। अब दो से कैंसिल करो इसको एक हो जाएगा और दो से कैंसिल करो इसको कितना हो जाएगा, तीस। तीन के साथ में गुना करेंगे, थ्री का और वन का मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तीन और छः का मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, अठारह। एक जीरो बाकी है, ये जीरो लगा देंगे तो इसका मतलब इन सबका टोटल कितना हो जाएगा, अठारह सौ तीस। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन सोल्व करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, अब ये जो पहले वाला क्वेश्चन किया था उसमें क्या था, वे नंबर थे वे कंटिन्यू थे, नेचुरल नंबर थे वो कंटिन्यू थे, लेकिन इसमें कहां से स्टार्ट किया है, 21 से स्टार्ट किया है। तो देखिए इसको सोल्व करेंगे कैसे। ये अपना पहला नंबर है 21 और लास्ट नंबर क्या है, 75। इन दोनों नंबर का जोड़ करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 96, और इनके अपॉन में क्या करना है, दो। अब हम पहले वाले क्वेश्चन में हमने लिखी थी 60 संख्याएं क्योंकि वे टोटल नंबर 60 थे। अब इसमें 21 से स्टार्ट किया और 75 तक, अगर ये एक से स्टार्ट होता तो इसमें टोटल नंबर 75 थे, लेकिन इसमें पहले वाले 20 नंबर नहीं हैं, तो ये कितनी संख्याएं बाकी बच गई हैं, 55। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, 55। दो से कैंसिल करो एक, ये चार पे होगा, एक बचेगा और किस पे हो जाएगा, आठ पे। अब हमें क्या करना है, 48 का और 55 का मल्टीप्लाई करना है।
मल्टीप्लाई करो, पाँच और आठ की गुना कितनी हो जाएगी? चालीस, कैरी कितना होगा? चार। पाँच चौके बीस और आठ पाँचे चालीस, चालीस और बीस साठ और चार कितना हो जाएगा? चौंसठ, कैरी कितना हो जाएगा? छः। अब चार की और पाँच की गुना होगी बीस, बीस और छः कितना हो जाएगा? छब्बीस। तो इसका मतलब इसका जोड़ कितना आ जाएगा? दो हज़ार छः सौ चालीस। ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, अब ये नंबर दे रखे हैं सम संख्याएँ, देखते ही हमें पता लग रहा है दो चार छः आठ, ये सब कौन से नंबर होते हैं? सम नंबर होते हैं। तो करिए सोल इसको। पहला नंबर क्या है? दो, और लास्ट वाला नंबर क्या है? साठ। साठ को और दो को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? Sixty two. अपॉन में क्या करना है? दो। अब देखिए गुना में हमें लिखना है ये टोटल नंबर्स कितने हैं। तो ये देखिए सम संख्या है दो चार छः आठ, तो इसका मतलब साठ तक कितनी सम संख्याएँ हो जाएँगी? तीस। तो इसके गुना में क्या कर देंगे? तीस कर देंगे। दो से कैंसिल कीजिए इसको, ये किस पे भाग हो जाएगा? तीन पे, और ये किस पे होगा? वन पे। अब थर्टी वन का और थर्टी का मल्टीप्लाई करेंगे, तीन से एक तीन हो जाएगा और तीन से तीन नौ हो जाएगा। तो इसका मतलब इसका आंसर क्या आ जाएगा? नौ सौ तीस। ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने, अब ये क्वेश्चन उससे भी अलग है थोड़ा। इसमें बोल रहा है twenty eight plus thirty plus thirty two और ये एटी तक का जोड़ करना है हमें। तो सेम मेथड लगाएँगे। पहला नंबर क्या है? ट्वेंटी एट और लास्ट नंबर क्या है? अस्सी। अब हम अस्सी को और ट्वेंटी एट को जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा? एक सौ आठ। इसके अपॉन में क्या करेंगे? दो। अब हमें ये नंबर काउंट करना है। अगर ये नंबर 80 तक कंटिन्यू होते तो हमें पता है ये नंबर्स कितने हो जाते? 40। लेकिन ये कहाँ से स्टार्ट किए हैं? 28 से स्टार्ट किए हैं। तो ये टोटल नंबर कितने बच जाएँगे? अब 40 में से जो पहले वाले 13 नंबर हैं उनको हम माइनस कर देंगे। 13 माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? सेवन और टू, ट्वेंटी सेवन। तो इसका मतलब ये अपने नंबर कितने हैं? सत्ताईस। दो से कैंसिल करो एक, दो से कैंसिल करेंगे पाँच और चार, कितना आ जाएगा? फिफ्टी फोर गुना में ट्वेंटी सेवन। अब हमें फिफ्टी फोर और ट्वेंटी सेवन का मल्टीप्लाई करना है। सात और चार की गुना हो जाएगी अट्ठाईस, कैरी दो हो जाएगा। सात पाँचे पैंतीस और चार दूनी आठ, पैंतीस और आठ तिरालीस, तिरालीस और दो पैंतालीस, कैरी कितना हो जाएगा? चार, पाँच दूनी दस और चार कितना हो जाएगा? फोर्टीन। तो इसका मतलब एक हज़ार चार सौ अट्ठावन इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा।
चलिए अगला क्वेश्चन सोल्व करते हैं। अगला क्वेश्चन है one plus three plus five, हम सबको पता है ये कौन से नंबर हैं, विषम संख्याएं। अब हमें करना है विषम संख्याओं का जोड़। मैंने आपको पहले ही बताया कि ये सारे क्वेश्चन मैं आपको सेम ट्रिक से सोल्व करने के लिए बताऊंगा। एक ही तरीके से हम सभी क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले नंबर का और आखिरी नंबर का जोड़ करेंगे तो 69 और 1 कितना हो जाएगा अपना, 70 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 70 अपॉन में क्या करेंगे, 2। अब हमें लिखना है गुना में ये टोटल नंबर्स कितने हैं, तो 69 तक विषम संख्याएं कितनी हो जाएंगी, 35। कैंसिल कीजिए इसको, ये 1 पे कैंसिल हो जाएगा और ये किस पे कैंसिल हो जाएगा, 35। हम सबको पता है 35 का स्क्वायर कितना होता है, 1225। तो इसका मतलब इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा 1225। चलिए अगला क्वेश्चन सोल्व करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने 23, ये नंबर 23 से स्टार्ट किया है, 23, 5, 69 और 71। सेम ट्रिक लगाइए, बिल्कुल फास्ट कैलकुलेशन करना आपको और फटाफट आंसर निकालना है। 23 को और 71 को जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा, सात दो नौ, नाइन्टी फोर हो जाएगा। और इसके अपॉन में क्या करना है, 2। अब हमें देखना है 23 से लेके और 71 तक हमारे कितने नंबर हो जाएंगे, ये ये टोटल नंबर हो जाएंगे अपने 23 से स्टार्ट किया 71 तक, तो कितने नंबर हो जाएंगे, 25 नंबर हो जाएंगे। कितने नंबर हो जाएंगे, 25। दो से कैंसिल करो, दो चौके आठ और टू सेवन जा फोर्टीन हो जाएगा। अब क्या करना है, 47 का और 25 का गुना करना है, पाँच सात पैंतीस हो जाएगा, कैरी तीन होगा, पाँच चौके बीस और सात दूनी चौदह, बीस और चौदह कितना हो जाएगा, थर्टी फोर और थ्री कितना होगा, थर्टी सेवन, फिर से कैरी थ्री होगा, चार दूनी आठ और तीन कितना हो जाएगा, ग्यारह। तो इसका मतलब ऑप्शन डी क्या हो जाएगा आपका, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन सोल्व करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये क्वेश्चन है, ये जो army gd का एग्जाम होता है उसमें बहुत बार पूछा जाता है। ये बोल रहा है तीन के प्रथम दस गुणज का योग क्या होगा। हम इसको भी उसी तरीके से सोल्व करेंगे। तीन के प्रथम दस गुणज, गुणज का मतलब होता है पहाड़े, गुणज का मतलब क्या होता है, पहाड़े। हमें इसके पहाड़े लिखने हैं तीन के कहाँ तक, दस तक। जैसे हो जाएगा तीन, छः, नौ, बारह, ये कंटिन्यू चलता जाएगा। और दस मतलब तीन की और दस की गुणा कितने हो जाएगी, तीस। तो इसका मतलब हम पहला नंबर थ्री है और लास्ट नंबर कितना है, थर्टी। इन दोनों को जोड़ करेंगे तो कितना हो जाएगा, थर्टी थ्री हो जाएगा। अपॉन में क्या करना है, दो। अब यहाँ पे हमें संख्याएं काउंट करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे डायरेक्ट पता लग जाएगा आपको कितने नंबर का बोल रहा है, दस। तो अपने कितने नंबर हो जाएंगे ये दस। दो से कैंसिल करो कितना आ जाएगा पाँच, पाँच के साथ में गुना करोगे पंद्रह और एक सोलह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ पैंसठ। चलिए अगला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, छह के प्रथम अठारह गुणज का योग क्या होगा? ये स्टाफ के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए छह के प्रथम गुणज, तो इसका मतलब पहला नंबर क्या होगा छः, लास्ट नंबर क्या होगा अठारह और छः की गुना कर दो, अठारह और छः की गुना कितनी हो जाएगी एक सौ आठ, ये लिख दिया एक सौ आठ, और अपॉन में क्या करना है दो। अब एक सौ आठ और छः कितना हो जाएगा एक सौ चौदह हो जाएगा, अपॉन में क्या होगा दो। कितने नंबर है ये, यहाँ पे साफ बता रखा है इसने कितने नंबर हैं अठारह, तो इसके गुना में रख देंगे अठारह। दो से कैंसिल करो कितना हो जाएगा नौ, नौ के साथ गुना करेंगे नौ चौके छत्तीस, कैरी तीन होगा, नौ और तीन कितना होगा बारह, कैरी वन होगा, नौ और एक कितना हो जाएगा दस। तो इसका मतलब इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा एक हज़ार छब्बीस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने thirty six plus forty two, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है और ऑलमोस्ट बच्चों को इसको सोल्व करने का नहीं पता है कि इसको कैसे सोल्व किया जाएगा। इसको भी हम सेम मेथड से सोल्व करेंगे। तो देखिए क्या है, पहला नंबर क्या है थर्टी सिक्स और लास्ट नंबर क्या है नाइन्टी सिक्स। सबसे पहले हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो छः और छः बारह, नौ और तीन बारह और एक कितना हो जाएगा तेरह, एक सौ बत्तीस अपॉन में क्या करेंगे दो। अब देखिए हमें बताना है ये संख्याएं कितनी है, तो ये संख्याएं क्या है छत्तीस से स्टार्ट हुई है और नाइन्टी सिक्स तक है। इन सब के बीच में अंतर देखिए आप, अंतर कितने का है छः का। तो छः को अगर छियानवे से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा सोलह। अगर ये नंबर स्टार्ट होते छः से, छः बारह अठारह चौबीस, अगर ऐसे ही ये कंटिन्यू जाते नाइन्टी सिक्स तक तो हमें पता है ये कितने नंबर हो जाते, ये सोलह नंबर हो जाते। लेकिन अभी ये कहाँ से स्टार्ट किए हैं, अभी ये स्टार्ट किए हैं थर्टी सिक्स से। तो इससे पहले छः से नंबर स्टार्ट होके छः बारह अठारह चौबीस तीस, ये कितने नंबर निकाल दिए इसमें से पाँच, पाँच नंबर निकाल दिए तो ये कितने नंबर बच जाएंगे ग्यारह। तो एक सौ बत्तीस के गुना में क्या करेंगे ग्यारह करेंगे, दो से कैंसिल कीजिए इसको, किस पे कैंसिल हो जाएगा छियासठ पे कैंसिल होगा। अब ग्यारह से इसको गुना करेंगे, ग्यारह छिक छियासठ हो जाएगा छः, छियासठ और छः कितना हो जाएगा सेवेंटी टू। तो इसका मतलब इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा सात सौ छब्बीस, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने एक सौ बीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ पचास और ये छह सौ तक का हमें जोड़ बताना है। ये छह सौ तक का जोड़ क्या होगा, तो देखिए इसको कैसे सोल्व करना है। पहला नंबर है अपना एक सौ बीस और प्लस में क्या करना है छह सौ, इसके अपॉन में क्या करेंगे दो, और गुना में देखना हमें ये नंबर कितने हैं।
अब इन सबके बीच में देखिए कितने का गैप है, इनके बीच में पंद्रह का गैप है। तो आप 600 को 15 से डिवाइड कीजिए, कितना आ जाएगा? 40। अगर ये नंबर 15 से स्टार्ट होते और 600 तक होते तो ये टोटल नंबर होते 40, बट ये स्टार्ट कहाँ से हुए हैं? 120 से। तो 120 से पहले वाले नंबर इसमें से क्या करेंगे? माइनस कर देंगे। तो इससे पहले वाले कितने नंबर बनेंगे? पंद्रह सात एक सौ पाँच और पंद्रह आठ एक सौ बीस होता है। तो क्या माइनस करेंगे? सात। सात माइनस किया तो इसका मतलब ये टोटल नंबर कितने हो गए? थर्टी थ्री। तो ये गुना में लिख देंगे हम थर्टी थ्री। अब अगर इसका जोड़ करेंगे हम तो ये कितना हो जाएगा? सात सौ बीस। सात सौ बीस गुना में कितना होगा? थर्टी थ्री और अपॉन में क्या हो जाएगा? दो। दो से कैंसिल कर दीजिए इसको, एक पे जाएगा। ये किस पे कैंसिल होगा? तीन, छः और जीरो, तीन सौ साठ पे कैंसिल हो जाएगा। अब हमें देखिए इसकी गुना करनी है किसकी? थर्टी सिक्स, तीन सौ साठ और किसकी गुना करेंगे? थर्टी थ्री की गुना करेंगे। तो इसकी गुना करे, कैसे करेंगे? पहले छः और तीन की गुना कीजिए, कितना हो जाएगा? अठारह, कैरी वन होगा। छः तिया अठारह और तीन तिया कितना हो जाएगा? नौ। अठारह और नौ सत्ताईस और एक कितना हो जाएगा? अट्ठाईस, कैरी कितना हो जाएगा? दो। तीन तिया नौ और दो कितना हो जाएगा? ग्यारह। ये एक जीरो बाकी, यहाँ पे एक जीरो लगा दीजिए तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी। ये इस टाइप के क्वेश्चन थे कुछ एक जो प्राकृत संख्याओं के योग पर बेस्ड क्वेश्चन थे ये। कल army gd का ओरिजिनल एग्जाम होगा, पूरे 50 क्वेश्चन रहेंगे। तो जो भी army की तैयारी करता है उस वीडियो को ज़रूर देखें और ये जितने भी क्वेश्चन किए हैं इन सबको सोल्व करें। आशा करता हूँ ये सेशन आपको पसंद आया होगा। कल फिर मिलेंगे एक बहुत ही अच्छे टॉपिक के साथ में, एक नए सेशन के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।